हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है। फ्रेंड्स, आज हम आप सभी को हिंदी का जो वायरल पेपर हुआ है इसका यहाँ पे संपूर्ण हल करने वाले हैं। ठीक है, यहाँ पे ये पेपर देख लीजिए, संपूर्ण पेपर है और इसी का यहाँ पे आप सभी को पूरा हल कराने वाले हैं। ठीक है, तो आप वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा। ये संपूर्ण पेपर है, इसका आपको सभी को हल कराएंगे। ठीक है, आपको 22 फरवरी का जो हिंदी का पेपर है, आज जो पेपर हल कराएंगे यही पेपर सेम टू सेम आने वाला है, तो आप वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा। ठीक है, देखिए ये आपका 2024 का एक प्रकार का वायरल पेपर है। ठीक है, देखिए पेपर का जो सेट है डीएफ है, और यहाँ पे आप सभी का जो हिंदी का पेपर होगा इसके लिए जो समय मिलेगा आपको तीन घंटा पंद्रह मिनट का संपूर्ण समय मिलता है। ठीक है, और जो पूर्णांक रहता है सत्तर नंबर का रहता है। इसके कुछ जो निर्देश दिए गए हैं, इस निर्देश को आप पढ़ लीजिएगा, इसके बारे में आप सभी लोग पहले से जानते हैं। यहाँ से चलिए हम हल करते हैं। ठीक है, आप वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा और वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल पर नए हैं तो चैनल को साथ में सब्सक्राइब कर लीजिए। ठीक है, देखिए यहाँ खंड अ है, खंड अ में बहुविकल्पी प्रश्न रहेंगे, टोटल बीस बहुविकल्पी प्रश्न हैं और प्रत्येक प्रश्न एक नंबर का रहेगा। ठीक है, और पचास नंबर के जो शेष प्रश्न बचते हैं पचास नंबर के, वो आपके दीर्घ उत्तरी प्रश्न रहेंगे, जो कि आपको दीर्घ और बहुविकल्पी जितने भी प्रश्न हैं सभी प्रश्न आपको हल कराएंगे। ठीक है, अब यहाँ पे देखिए आपका जो बहुविकल्पी प्रश्न पहला है क्या है कि हंस पत्रिका के प्रथम संपादक थे, यानी जो हंस पत्रिका है इसके संपादक कौन थे। ठीक है, ऑप्शन को ध्यान से पढ़िएगा, प्रेमचंद्र जी थे, गुलाब राय थे, इला चंद्र जोशी थे या जयशंकर प्रसाद। ठीक है, देखिए जितने भी बहुविकल्पी प्रश्न है इसे आपको O M R sheet board के एग्जाम मिलेगा, उसी ओ एम आर सीट पे आपको हल करना रहता है। ठीक है, तो हंस पत्रिका के जो प्रथम संपादक थे वो मुंशी प्रेमचंद्र जी थे, तो इसका सही जवाब ए वाला ऑप्शन सही होगा। ठीक है, जिस प्रश्न का आंसर आपको पहले से पता हो उसका आंसर आप कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। ठीक है, यहाँ पे देखिए दूसरा नंबर का प्रश्न आपका क्या है कि शुक्ल युग के प्रसिद्ध उपन्यासकारक कौन है, यानी जो शुक्ल युग है उसके प्रसिद्ध उपन्यासकारक कौन है। ऑप्शन है रांगेय राघव जी थे, या धर्मवीर भारती हैं, या भगवती चरण वर्मा है। ठीक है, मन्नू भंडारी है। ठीक है, शुक्ल युग के जो प्रसिद्ध जो उपन्यासकारक थे फ्रेंड्स, ठीक है, वो थे आपके भगवती चरण वर्मा जी। कौन थे? थे भगवती चरण वर्मा। ठीक है, यहाँ पे चलिए अगले प्रश्न को देखते हैं। संपूर्ण पेपर का हल जरूर देखिएगा फ्रेंड्स। ठीक है, यहाँ पे देखिए आपका तीसरा नंबर का सवाल है कि नीड़ का निर्माण फिर किस विधा की रचना है। ठीक है, यहाँ नीड़ का निर्माण जो है किस विधा की रचना आपको बताना है। ऑप्शन आपका जो है कहानी है, आत्मकथा है, या उपन्यासकार है, या निबंध है। ठीक है, तो नीड़ का निर्माण फिर यह विधा जो है आपका एक प्रकार का आत्मकथा है। क्या है? नीड़ का निर्माण फिर ये क्या है आपका एक आत्मकथा है, तो इसका सही जवाब बी वाला ऑप्शन सही होगा। ठीक है, अगला सवाल देखिए आप, अगला सवाल क्या है चौथा नंबर का चेखवा एक इंटरव्यू के लेखक हैं। ये आपका क्या है कि चेखवा एक इंटरव्यू के लेखक कौन है? राजेंद्र यादव हैं, फिर इसके अलावा रामविलास शर्मा है, प्रभाकर माचवे हैं, या इसके अलावा देवेंद्र सत्यार्थी है। ठीक है, तो चेखवा एक इंटरव्यू के जो लेखक है राजेंद्र यादव हैं, तो इसका सही जवाब क्या होगा? ए वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, देखिए फ्रेंड्स, जितने भी प्रश्न हैं यही प्रश्न आपके बोर्ड के एग्जाम में छपने वाले हैं, तो आप वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा। ठीक है, जिससे आप बोर्ड के एग्जाम में आप एक भी प्रश्न गलती करके ना आए। यहाँ पांचवा नंबर का सवाल देखिए, ध्रुव स्वामिनी नाटक के रचनाकार कौन है? ठीक है, ऑप्शन है प्रेमचंद्र जी हैं, हरिकृष्ण प्रेमी हैं, जयशंकर प्रसाद जी हैं, या इसके अलावा रामकुमार वर्मा है। ध्रुव स्वामिनी के ना ध्रुव स्वामिनी नाटक है, इसके रचनाकार कौन है? तो जयशंकर प्रसाद जी है। इसका सही जवाब ए वाला, सी वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। अगला सवाल देखिए छठवां नंबर का, रीतिकाल की रचना है, यानी रीतिकाल की कौन सी रचना है? रामचरितमानस है, प्रवास है, प्रेम माधुरी है, या रामचंद्रिका है। ठीक है, तो रीतिकाल की जो रचना है इसमें से देखें चारों ऑप्शन में से तो रामचंद्रिका जो है रीतिकाल के हैं। इसका सही जवाब क्या होगा? डी वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा ना। रीतिकाल की रचना क्या है? रामचंद्रिका। यहाँ याद रख सकते हैं, र से, र से याद रखें रीतिकाल। ठीक है, इस प्रकार से आप रिलेटेड करके याद रख सकते हैं। अगले नंबर के सवाल को देखते हैं। ठीक है, अगला नंबर का सवाल चलिए देखते हैं। आपका सातवां नंबर का देखिए क्या प्रश्न है। देखिए यहाँ पे सातवां नंबर का, ठीक है, तार सप्तक का प्रकाशक वर्ष है, यानी तार सप्तक को कब प्रकाशित किया गया था ये बताना। जो तार सप्तक यहाँ पे है ना, इसको कब प्रकाशित किया गया था? उन्नीस सौ उन्नीस, उन्नीस सौ तिरालीस या उन्नीस सौ तिरपन ईस्वी में या उन्नीस सौ बयालीस ईस्वी में। ठीक है, यहाँ पे देखिए आपका तार सप्तक का जो प्रकाशक हुआ था उन्नीस सौ तिरालीस ईस्वी में हुआ था, तो इसका सही जवाब क्या होगा? बी वाला ऑप्शन सही होगा। ठीक है, अगला नंबर आठवां नंबर का देखिए, यहाँ पे आठवां नंबर का सवाल क्या है आपका, लोकायतन के रचनाकार कौन है? ठीक है, लोकायतन जो है इसके रचनाकार कौन है? सूर्यकांत त्रिपाठी निराला जी हैं, या जयशंकर प्रसाद जी हैं, सुमित्रानंद पंत है, या महादेवी महादेवी वर्मा है। ठीक है, लोकायतन के रचनाकार जो हैं सुमित्रानंद पंत जी हैं, तो इसका सही जवाब क्या होगा? सी वाला ऑप्शन सही होगा। अगला देखिए नौवां नंबर का सवाल क्या है आपका, बहुरी अकेला के रचनाकार कौन है? बहुरी अकेला के रचनाकार कौन है? अशोक वाजपेयी जी हैं, केदारनाथ सिंह हैं, गजानन माधव मुक्तिबोध हैं, नरेंद्र शर्मा है। ठीक है, तो देखिए यहाँ पे बहुरी अकेला के रचनाकार कौन है? तो अशोक वाजपेयी है, तो इसका सही जवाब ए वाला ऑप्शन क्या होगा? सही होगा। ठीक है, अगला देखिए दसवां नंबर का, रीति काल किस समय अवधि में माना जाता है, यानी रीति काल की जो समय अवधि आपको बताना है कि रीति काल जो कब से कब तक माना जाता है। ऑप्शन है सोलह सोलह सौ से लेकर सोलह सौ सोलह ईस्वी तक के बीच का समय, अट्ठारह सौ अट्ठारह सौ अट्ठारह तक, सोलह सौ तिरालीस से लेकर अट्ठारह सौ तिरालीस तक, सोलह से सोलह से लेकर सोलह सौ बत्तीस ईस्वी तक, ठीक है। इसका जो माना जाता है कि रीति काल का जो समय माना जाता है सोलह सौ तिरालीस से लेकर अट्ठारह सौ तिरालीस ईस्वी के जो बीच का समय है रीति काल का समय माना जाता है। तो इसका सही जवाब सी वाला ऑप्शन क्या होगा आपका, सही होगा, ठीक है। चलिए अगले नंबर के सवाल को देखते हैं। देखिए अगला नंबर का आपका सवाल क्या है, ठीक है, यहाँ पे ध्यान दीजिएगा अगला नंबर का सवाल क्या है। देखिए यहाँ पे अब यहाँ पे पूछा है आपसे ग्यारह नंबर का सवाल कि हास्य रस का अस्थाई भाव, ठीक है, कि हास्य रस का अस्थाई भाव आपका क्या है। ऑप्शन है भय होगा, विस्मय, उत्साह या हास्य होगा, ठीक है। तो हास्य रस का अस्थाई भाव जो है आप सभी को पता है क्या है, हास्य, ठीक है। इसका सही जवाब डी वाला ऑप्शन सही होगा। अगला बारहवां नंबर का सवाल देखिए क्या है, जहां उपमेय की किसी उपमान से गुणधर्म के आधार पर समानता की जाए वहां पे कौन सा अलंकार होगा बताना है, ठीक है। ऑप्शन है रूपक अलंकार होगा, उपमा अलंकार होगा, उत्प्रेक्षा अलंकार होगा, ठीक है, या इसके अलावा अनुप्रास अलंकार होगा, ठीक है। तो जहाँ उपमेय की किसी उपागम के गुणधर्म के आधार पर समानता की जाती है वहाँ आपका रूपक अलंकार होता है। तो इसका सही जवाब ए वाला ऑप्शन क्या होगा, सही होगा, ठीक है। अगला नंबर देखिए तेरहवां नंबर का कि रोला छंद के प्रत्येक चरण में मात्राएं होती है। रोला छंद है उसके प्रत्येक चरण में कितनी मात्राएं होती है, तो आप सभी को पता होगा रोला में टोटल कितनी चरण होती है, चार चरण। एक चरण में पूछ रहा है कि कितनी मात्राएं होती है, तो ऑप्शन है बाईस होगा, चौबीस होगा, छत्तीस होगा या बारह होगा। तो रोला के प्रत्येक जो चरण होता है उसमें जो आपकी मात्राएं होती है उसमें आपका चौबीस मात्राएं होती है। कितनी होती हैं, चौबीस, ठीक है। अब यहाँ पे अगला नंबर का देखिए चौदह नंबर का क्या है आपका, अनुग्रह शब्द में प्रयुक्त उपसर्ग है ना, अनुग्रह शब्द में प्रयुक्त उपसर्ग कौन सा है, अन होगा, अ होगा, अनु होगा या ग्रह होगा। तो देखिए अनुग्रह शब्द में जो आपका उपसर्ग होगा क्या होगा, तो इसका संधि विच्छेद करेंगे तो अन प्लस उपग्रह होता है, क्या होता है, उपग्रह, ठीक है। तो इसका क्या होता है, अनुग्रह का क्या है होता है, अन प्लस ग्रह होता है, क्या होता है, अन प्लस ग्रह होता है, ठीक है। तो यहाँ पे इसका उपसर्ग क्या होगा, इसका सही जवाब होगा अ वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, अन होगा। क्या होगा, अनुग्रह का अन होगा, ठीक है। इसका सही जवाब चौदहवां अ वाला करेक्ट हो जाएगा। चलिए अगले नंबर के सवाल को देखते हैं। अगला नंबर का सवाल देखिए, अब अगला नंबर का सवाल क्या है, ठीक है, यहाँ पे ध्यान दीजिएगा पंद्रह नंबर का सवाल, ठीक है।
देखिए यहाँ, यहाँ पे पूछ रहे हैं कि आई प्रत्यय जोड़कर कौन सा शब्द बनाया गया है। ठीक है, आई शब्द जोड़कर, प्रत्यय जो होता है किसी शब्द के अंत में जुड़ता है। यहाँ पे देखिए महानता, लिखाई, लघुता, बचपन, तो यहाँ पे आपको बताना है कि आई किस में जोड़ा गया है। ठीक है, आई प्रत्यय जोड़कर कौन सा शब्द बनाया गया है। आई जो जोड़ा गया है लिखाई में जोड़ा गया है, तो इसका सही जवाब बी वाला ऑप्शन क्या होगा, सही होगा। ठीक है, अगला नंबर सोलहवां नंबर का देखिए क्या है, सोलहवां नंबर का कि पंचवटी में, देखिए यहाँ पंचवटी में कौन सा समास है, पंचवटी में कौन सा समास है। देखिए पाँच, यहाँ पंचवटी का मतलब होता है पांच वटों का समूह। तो इसमें ऑप्शन है कर्मधारय होगा, द्वंद्व होगा, द्विगु होगा या तत्पुरुष होगा। यहाँ पे देखिए जब किसी जो शब्द होता है उसका पहला शब्द जो होता है किसी संख्या को दिखाता है, संख्या, तो वहाँ पे हमेशा द्विगु समास होता है। क्यों, कौन सा समास होता है, द्विगु समास। यहाँ पे कौन सा समास होगा, द्विगु समास होगा। तो यहाँ पांच वटों का समूह होगा, तो यहाँ पे पंच मतलब पांच, यहाँ से पांच संख्या को दिखा रहा है, तो यहाँ पे कौन सा समास होगा, द्विगु समास। इसका सही जवाब क्या होगा, सी वाला ऑप्शन जो होगा आपका सही होगा। ठीक है, देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे एक प्रश्न को आप करेक्ट कीजिएगा। देखिए यहाँ पे एक प्रश्न था आपका, यहाँ पे ध्यान दीजिएगा। यहाँ पे चलिए देखिए चौदह नंबर का सवाल को सही कर लीजिएगा थोड़ा सा। अनुग्रह पूछा था ना, तो यहाँ पे उपसर्ग पूछा है, अनुग्रह में उपसर्ग पूछा है ना, तो यहाँ पे ये वाला ऑप्शन नहीं होगा, अनु होगा ना। यहाँ पे क्या होगा, सी वाला ऑप्शन क्या होगा आपका सही होगा। अनुग्रह में अनु होगा ना, अनु प्लस ग्रह होगा। तो यहाँ पे उपसर्ग क्या होगा, सी वाला ऑप्शन करेक्ट होगा, इसको सही कर लीजिएगा। चलिए अगले नंबर के सवाल को देखते हैं। देखिए सत्रहवां नंबर का क्या है आपका, देखिए यहाँ पे, ठीक है, सूरज का तत्सम रूप कौन सा होगा। सूरज का तत्सम रूप तो आप सभी को पता है कि तत्सम मतलब होता है शुद्ध रूप, तो सूरज का शुद्ध रूप क्या होगा, सूर्य होगा। तो इसका सही जवाब क्या होगा, ए वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला देखिए अट्ठारह नंबर का, स्वागतम का संधि विच्छेद क्या होगा। तो ऑप्शन है स्वा प्लस आगतम होगा, ठीक है, या इसके अलावा सु प्लस आगतम होगा, या इसके प्लस स प्लस आगतम होगा, या सु प्लस आगतम होगा। तो यहाँ पे देखिए स्वागतम का जो संधि विच्छेद होगा वो होता है सु प्लस आगतम होता है। क्या होता है, सु प्लस आगतम। तो इसका सही जवाब बी वाला ऑप्शन क्या होगा, सही हो जाएगा। ठीक है, चलिए अगले नंबर के सवाल को देखते हैं। देखिए आपका अगला नंबर का सवाल क्या है, यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, उन्नीस नंबर का, यहाँ फलात शब्द की विभक्ति एवं वचन बताना है कि फलात जो शब्द है उसकी विभक्ति एवं वचन क्या होगा। ऑप्शन है कि द्वितीय विभक्ति एक वचन होगा, या तृतीय विभक्ति बहुवचन, षष्ठी विभक्ति बहुवचन, या पंचमी विभक्ति बहुवचन। ठीक है, तो यहाँ पे देखिए इसका जो सही जवाब होगा फलात शब्द की विभक्ति एवं वचन जो होगा पंचमी विभक्ति बहुवचन होता है। क्या होता है, पंचमी विभक्ति बहुवचन होता है। तो इसका सही जवाब डी वाला ऑप्शन क्या होगा, सही हो जाएगा। अगला देखिए बीसवां नंबर का, देखिए बीसवां नंबर क्या है, हस्ती शब्द का पुरुष एवं वचन आपको बताना है कि हस्ती शब्द का पुरुष एवं वचन क्या होगा। देखिए यहाँ पे मध्यम पुरुष द्विवचन होगा, उत्तम पुरुष एक वचन, प्रथम पुरुष एक वचन या उत्तम पुरुष बहुवचन, ठीक है। देखिए यहाँ पे हस्ती शब्द का जो पुरुष और वचन होगा तो हस्ती में जो होता है प्रथम पुरुष आता है और एक वचन होता है, इसका सही जवाब सी वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। देखिए यहाँ पे बीस बहुविकल्पी प्रश्न आपके थे। अब चलिए आगे खंड ब देखते हैं, ठीक है। देखिए यहाँ खंड ब को ध्यान दीजिएगा कि खंड ब क्या है। खंड ब ये वर्णनात्मक प्रश्न है। टोटल अब खंड ब में टोटल पचास नंबर के प्रश्न रहेंगे, सभी दीर्घ उत्तरीय प्रश्न रहेंगे। यहाँ पे देखिए इक्कीस नंबर का सवाल है कि निम्नलिखित गद्यांश पर आधारित दिए गए तीन प्रश्न दिए गए हैं, उसके उत्तर देना है। देखिए यहाँ पे क्या है कि क आपका है, इसको क्या करना है कि ये गद्यांश है, इसको यहाँ से लेके यहाँ तक आपको पढ़ना है। देखिए दूसरी बात जो इस संबंध में विचारणीय है वह यह है कि संस्कृति अथवा सामूहिक चेतन ही हमारे देश का प्राण है, ठीक है। इसी नैतिक चेतना का सूत्र से हमारे नगर और ग्राम, हमारे प्रदेश और संप्रदाय, हमारे विभिन्न वर्ग और जातियाँ आपस में बंधी हुई है। जहाँ उनमें और सब तरह की पहचान विभिन्नताएं हैं, वहाँ उन सब में यह एकता है। इसी बात को ठीक तरह से पहचान लेने से बापू ने जनसाधारण को बुद्धिजीवियों के नेतृत्व में क्रांति करने के लिए तत्पर करने के लिए इसी नैतिक चेतना का सहारा लिया था। यहाँ पे इससे संबंधित तीन प्रश्न पूछेगा। उपयुक्त गद्यांश के सिर्फ पाठ का नाम और लेखक का नाम बताना है किसने लिखा है, ठीक है। और दूसरा प्रश्न है गद्यांश के रेखांकित अंश की जो यहाँ पे रेखांकित अंश इसकी व्याख्या करना है। अभी इसका आंसर बता रहे हैं, पहले प्रश्न देख लीजिए कि कैसा प्रश्न पूछा है। अगला प्रश्न, बापू ने क्रांति करने के लिए किसका सहारा लिया। इन तीनों प्रश्नों का आंसर देखते हैं। और टोटल देखिए ये आपके बोर्ड के एग्जाम में टोटल छः नंबर का आता है, ठीक है। देखिए इन तीनों का आंसर देखते हैं कि इस पर पाठक का नाम और लेखक का नाम क्या है। फिर रेखांकित अंश की व्याख्या देखेंगे। देखिए यहाँ पे देखिए प्रस्तुत जो गद्यांश है, प्रस्तुत गद्यांश हमारे पाठ्य पुस्तक, देखिए यहाँ पे भारतीय संस्कृति पाठ से उद्धृत किया गया है। किस चैप्टर से लिया गया? भारतीय संस्कृति पाठ से उद्धृत किया गया है। इसके लेखक कौन है? डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद है, ठीक है। तो इसका संदर्भ इसी तरह आपको सिर्फ लिखना था। जो पहले प्रश्न पूछा गया था, क्या पूछा गया था कि पाठ और लेखक का नाम था। पाठ का नाम है भारतीय संस्कृति पाठ है और जो लेखक इसके डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद हैं। और फिर इसके बाद देखिए यहाँ पे जो कहा गया इसकी रेखांकित जो अंश की व्याख्या, यानी यहाँ से लेके यहाँ तक जो है, ठीक है, यहाँ पे देख लीजिए पूरा प्रश्न, इसकी व्याख्या कैसे करना है, रेखांकित अंश की व्याख्या करना है। देखिए कैसे व्याख्या करेंगे, इस तरह हेडिंग डालिएगा रेखांकित अंश की व्याख्या। अब व्याख्या में देखिए क्या है कि प्रस्तुत पंक्ति में लेखक का कहना है कि भारत का प्राण तत्व सामूहिक चेतना है। भारत के सभी गांव, शहर एवं प्रांत सामूहिक चेतना से जुड़ी है। साथ ही भारत के सभी जाति, वर्ग एवं संप्रदाय में सामूहिक चेतना व्याप्त है।
इन सभी व्याप्त एकता का कारण सामूहिक चेतना है। महात्मा गांधी जी ने भारत की इस सामूहिक चेतना को पहचाना था और उन्होंने देश के स्वतंत्र आंदोलन में इन, इसका प्रयोग किया था। इतना लिखेंगे इसके बारे में, ठीक है। तो देखिए ये प्रश्न था, इसका आंसर था कि गद्यांश रेखांकित अंश की व्याख्या जो यहाँ पे लिखा गया था इसका पूरा यहाँ पे व्याख्या कर लिए हैं, ठीक है। अब देखिए अगला प्रश्न जो पूछा है बापू ने क्रांति करने के लिए किसका सहारा लिया था। तो देखिए बापू ने बापू ने क्रांति करने के लिए किसका सहारा लिया था। तो देखिए यहाँ पे सीधे यही लिख सकते हैं। देखिए यहाँ पे आंसर बता देते हैं सीधे आपको। देखिए देखिए यहाँ पे तीसरा वाला देखिए कि बापू ने क्रांति करने के लिए सामूहिक चेतना का किसका सहारा लिया था, तो सामूहिक चेतना का सहारा लिया था। तो इस प्रकार से इसका आंसर आपको लिखना था बोर्ड के एग्जाम में, ठीक है। ये समझ में आ गया होगा आप सभी को। यहाँ पे तीन प्रश्न पूछा था तो प्रत्येक दो दो नंबर का रहता है, ये दो नंबर, ये दो नंबर, ये दो, टोटल छः नंबर के प्रश्न पूछता है आपसे, ठीक है। चलिए अगले प्रश्न को देखते हैं कि अगला प्रश्न क्या पूछा है। देखिए यहाँ पे अथवा में अब पूछा है, यहाँ पे ध्यान दीजिएगा क्या है आपका अथवा में है तो दो प्रश्न रहता है, क और ख रहता है, इन दोनों में से कोई एक ही करना रहता है। तो आपको एक प्रश्न बता दिए तो आप एक प्रश्न कर सकते हैं, ठीक है। अब देखिए दूसरे प्रश्न को देख लीजिए, इस प्रश्न को आप जरूर हल कर लीजिएगा साथ में। चलिए इसको भी हल करवा देते हैं आप सभी को ना, पूरे प्रश्न आप हल कर लीजिए। देखिए मैं ब्राह्मणी हूँ, मुझे तो अपने धर्म अतिथि देव की उपासना का पालन करना है। यहाँ से लेके यहाँ तक पूरा इस गद्य को पढ़ना है। गद्य को पढ़ने के बाद यहाँ पे देखिए आपसे क्या कह रहा है, कह रहा है पाठ का नाम बताना है और लेखक का नाम बताना है, इसके साथ में रेखांकित अंश की व्याख्या, ठीक है। यहाँ पे आपको क्या करना है, रेखांकित अंश की व्याख्या करना है, साथ में आपको तीसरे छल नहीं तब नहीं स्त्री जाता हूँ, तैमूर का वंशधर स्त्री से छल करेगा जाता हूँ, वाक्य किसने कहा और क्यों कहा, इसके बारे में आप सभी को बता बताना है। तो देखिए इसका आंसर आप कैसे लिखेंगे, ठीक है। देखिए आपको जो पाठ का नाम लिखना है तो पाठ का नाम देखिए ममता है, क्या है, ममता से लिया गया, इसके लेखक कौन है, जयशंकर प्रसाद जी हैं, ठीक है। इस तरह सिर्फ पाठ का नाम लिखना रहेगा तो पाठ का नाम लिखिएगा, कौन सा पाठ है, ममता है, और लेखक का नाम जयशंकर प्रसाद जी है। और देखिए इसके रेखांकित रेखांकित भाग का जो है, रेखांकित अंश की व्याख्या कैसे करेंगे। प्रस्तुत अंश में ममता विचार करती है कि वह ब्राह्मणी है, ब्राह्मणी होने के कारण उसका धर्म है अतिथि का सेवा सत्कार करना, अतः उसका धर्म है, है उसके द्वारा द्वार पर आए अतिथि को आश्रय प्रदान करना, ठीक है। इसके अलावा जो तीसरा प्रश्न आपसे पूछा है, देखिए तीसरा प्रश्न आपसे क्या पूछा है, यहाँ पे ध्यान दीजिएगा। देखिए तीसरा प्रश्न आपसे पूछा है कि छल नमी तब नहीं स्त्री जाता हूँ, तैमूर का वंशधर स्त्री से छल करेगा जाता हूँ, वाक्य किसने कहा और क्यों कहा था। तो देखिए इसका आंसर आपको लिखना था कि उक्त वाक्य हुमायूं ने कहा। किसने कहा था? हुमायूं ने कहा, क्योंकि उसके अनुसार तैमूर के वंश में जन्म लेने वाला व्यक्ति स्त्री के साथ धोखा नहीं कर सकता। तो इस प्रकार से इस प्रश्न का पूरा आंसर आपको लिखना था, ठीक है फ्रेंड्स।
देखिए अगला प्रश्न बाईसवां नंबर का आपका क्या है कि निम्नलिखित पद्यांश पर आधारित दिए गए तीन प्रश्नों का उत्तर आपको देना है। यहाँ पर क्या है, अभी गद्य वाला हल किए हैं, अब पद्य से संबंधित प्रश्न देखिए कैसे हल करना है। देखिए क है, सहे वार पर वार अंत तक लड़ी वीर बाला सी, आहुति सी गिर चढ़ी चीता पर चमक उठी ज्वाला सी। ये रेखांकित है ना, और पूरा यहाँ तक इस वाक्य को ध्यान से पढ़िएगा। ध्यान से पढ़ने से पढ़ने के बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे देखिए तीन प्रश्न पूछेगा, प्रत्येक दो दो नंबर का रहेगा, प्रत्येक क्या रहेगा, दो दो नंबर का, टोटल ये छह नंबर के प्रश्न हैं आपके। उपयुक्त पद्यांश का संदर्भ आपको लिखना है, फिर रेखांकित अंश की व्याख्या करना है, उपर्युक्त पद्यांश में से किसकी वीरता का वर्णन किया गया है। ठीक है, तो देखिए इस प्रश्न का आंसर तीनों का कैसे लिखेंगे, टोटल छह नंबर का ये प्रश्न है। तो यहाँ पे ध्यान दीजिए, देखिए आप इसका संदर्भ लिखेंगे तो देखिए प्रस्तुत पद्यांश सुभद्रा कुमारी चौहान, देखिए किसके द्वारा लिखा गया है, सुभद्रा कुमारी चौहान द्वारा रचित झांसी की रानी की समाधि पर से उद्धृत है। ठीक है, तो सुभद्रा कुमारी चौहान द्वारा रचित है, चैप्टर का नाम है झांसी की रानी। अब देखिए रेखांकित अंश जो है इसकी व्याख्या कैसे करेंगे, तो यहाँ पे रेखांकित अंश की व्याख्या हेडिंग डालिएगा। फिर इसके बाद देखिए युद्ध में बलिदान होने पर वीर का सम्मान बढ़ जाता है, जिस प्रकार सुवर्ण की भस्म सोने की भस्म एक अमूल्य रसायन हो जाती है और वह सुवर्ण से कई गुना अधिक हो जाती है। इस प्रकार से इसका क्या करना था, आपको व्याख्या करना है। ठीक है, अब इसके बाद आपको जो व्याख्या वर्णन करना है, देखिए अब आपसे प्रश्न पूछा है, देखिए कौन सा तीसरा नंबर का कौन सा प्रश्न पूछा है, यहाँ ध्यान दीजिएगा। उपर्युक्त देखिए यहाँ पर क्या है, उपर्युक्त पद्यांश में से किसी वीरता का किसकी वीरता का वर्णन किया गया है, किसकी वीरता का, झांसी की रानी का वर्णन किया गया है। तो यही बस आपको लिखना था। यहाँ पे तीसरा नंबर का प्रश्न लिख सकते हैं कि झांसी की रानी किसकी वीरता का, झांसी की रानी की रानी इसी का क्या किया गया है कि प्रस्तुत पद्यांश में झांसी की रानी की वीरता का वर्णन किया गया है। तो इस प्रकार से इस प्रश्न का आंसर आपको लिखना था। ठीक है, अब देखिए यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, अगला प्रश्न आपका क्या है, देखिए अब यहाँ पे देखिए अब अगला आपका है अथवा में। ठीक है, अब इस प्रश्न को पढ़िएगा यहाँ से लेके और पूरा यहाँ तक आपको पढ़ना है कि किलकत कान घुटुरुनवी आवत, ठीक है, मणि में कानक नंद के आंगन, यहाँ से लेके यहाँ तक पढ़ना है। यहाँ पे क और ख दो प्रश्न है। ठीक है, क और ख दो प्रश्न था, इसमें से एक प्रश्न आपको बता दिए, इस प्रश्न का आंसर आप देख लीजिएगा। आपको बोर्ड के एग्जाम में इन दोनों प्रश्नों में से सिर्फ एक ही प्रश्न करना रहता है ना। तो चलिए अब अगले प्रश्न को देखते हैं दोस्तों। देखिए अगला प्रश्न आपका क्या है, तेईसवां नंबर का, देखिए यहाँ पे ध्यान दीजिएगा तेईस नंबर का क्या पूछा है।
अब तेईसवां नंबर का जो प्रश्न है आपके संस्कृत से है कि संस्कृत में से किसी एक अवतरण का संदर्भ सहित हिंदी में अनुवाद करना। पहले तो आपको संदर्भ लिखना है, संदर्भ लिखने के बाद हिंदी में अनुवाद करना है। देखिए इसमें भी आपका दो प्रश्न रहेंगे, क और ख, दो प्रश्न रहेंगे। दो में से केवल एक ही प्रश्न आपके बोर्ड के एग्जाम में हल करना रहता है, ठीक है। देखिए क वाला है कि तस्य ता वार्ता श्रुता स चतुर ग्रामीण अकथयत भो वयम अशिक्षिता भवान च शिक्षिता। तो यहाँ से लेके पूरा यहाँ तक आपको क्या करना है, पढ़ना है। पढ़ने के बाद क्या करना है कि इसका संदर्भ लिखना है और हिंदी में अनुवाद करना है। तो चलिए इसके आंसर को देखते हैं। देखिए इसका संदर्भ आपको कैसे लिखना है कि प्रस्तुत गद्य अवतरण हमारी पाठ्यपुस्तक हिंदी के संस्कृत खंड के अंतर्गत संकलित पाठ प्रबुद्धो ग्रामीण, देखिए क्या है चैप्टर का नाम, प्रबुद्धो ग्रामीण से लिया गया है। इसमें ग्रामीणों और नगरों की वार्ता का वर्णन किया गया है। फिर जो वाक्य है, मतलब जो वाक्य है उसका हिंदी में अनुवाद कैसे करेंगे, देखिए। एक बार बहुत से मनुष्य रेलगाड़ी से चढ़कर नगर की ओर जा रहे थे। उनमें कुछ ग्रामीण थे और कुछ नागरिक थे। चुपचाप बैठे हुए उनमें से एक नागरिक ने ग्रामीणों को उपहास करते हुए कहा, गांव के लोग आज भी पहले की भांति ही अशिक्षित और अज्ञानी है, न उनका विकास हुआ है और न हो सकता है। उसके इस प्रकार के वचन सुनकर किसी चतुर ग्रामीण ने कहा, भाई नागरिक, आप भी आप ही कुछ बोलो, क्योंकि आप शिक्षित और बहुत ज्ञानी हैं। यह सुनकर उस नागरिक ने घमंड के साथ गर्दन उठाकर कहा, कहूँगा, किंतु पहले शर्त तय करनी होगी। उसकी इस बात को सुनकर चतुर, ठीक है, इस प्रकार से पूरे क्या करना है आपको, इसका व्याख्या करना रहता है ना। देखिए यहाँ पे, यहाँ पे देख लीजिए आप पूरा व्याख्या इसका। कहा है, हे भाई, हम लोग अशिक्षित हैं, आप शिक्षित हैं, हम थोड़ा जानने वाले हैं, आप बहुत जानने वाले हैं। यह सोचकर हमें शर्त तय करनी चाहिए, हम आपस में पहेलियाँ पूछेंगे, यदि आप उत्तर देने में समर्थ न होंगे तो आप दस रुपये देंगे, और यदि हम उत्तर देने में समर्थ न होंगे तो हम दस रुपये के आधे पाँच रुपये देंगे। तो इस प्रकार से इसका क्या करना है आपको पूरा व्याख्या करना रहता है, ठीक है। देखिए आपका तेईस नंबर का क वाला हो गया। अब ख वाला देखिए कैसा प्रश्न है, इस प्रश्न को तैयार कर लीजिएगा। देखिए क्या है अथवा में, ख वाराणसी सुख्याता प्राचीन नगरी इयम विमललित्रंग्या गांग्या कुले, मतलब यहाँ से लेके यहाँ तक आपको क्या करना है, संस्कृत पढ़ना है। इसका भी क्या करना है कि संदर्भ लिखना है और हिंदी में इसका अनुवाद करना है। तो ये प्रश्न आ रहा था, इसका कीजिएगा अथवा इसका कर लीजिएगा। चलिए इस प्रश्न को भी आपको हल करके बता देते हैं कैसे करना है आपको।
देखिए पहले इसका क्या करना है कि आपको संदर्भ लिखना है ना। देखिए संदर्भ कैसे लिखेंगे, प्रस्तुत संस्कृत गद्य अवतरण हमारी पाठ्यपुस्तक हिंदी के संस्कृत खंड के अंतर्गत संग्रहित वाराणसी, देखिए चैप्टर का नाम है वाराणसी नामक पाठ से अवतरित किया गया है। इस अवतरण में वाराणसी में गंगा के घाटों की सुंदरता का वर्णन किया गया है। फिर इसका हिंदी में अनुवाद देखिए कैसे करना है, इस तरह हेडिंग डालिएगा हिंदी में अनुवाद। वाराणसी बहुत प्रसिद्ध प्राचीन नगरी है। यह स्वच्छ जल तरंगों वाली गंगा के किनारे पर स्थित है। इसके घाटों की गोलाकार पंक्ति सफ़ेद चांदनी में बहुत बहुत शोभित होती है। असंख्य यात्री दूर दूर देशों से यहाँ आते हैं और इसके घाटों की शोभा देखकर इसकी बहुत प्रशंसा करते हैं। दो प्रश्न था, दोनों प्रश्नों में से कोई एक ही प्रश्न करना था, ठीक है। देखिए यहाँ पे कितने प्रश्न थे, दो, तो दोनों में से कोई एक करना था, जो आपको साधारण लगेगा, जो सिंपल लगेगा, उस प्रश्न को आपको हल करना था, ठीक है। देखिए आपका अगला प्रश्न चौबीसवां नंबर का क्या है कि निम्नलिखित संस्कृत पद्यांश, देखिए अब पद्यांश से संबंधित है, पद्यांश में से किसी एक का पद्यांश का संदर्भ सहित हिंदी में अनुवाद आपको करना है, ठीक है। यहाँ पे भी क और ख दो प्रश्न रहेंगे, दोनों में से कोई एक ही प्रश्न आपको करना है। देखिए क वाला है कि उत्तरम यत समुद्रस्य हिमाद्रिश्चैव दक्षिणम वर्षम तद भारतम नाम भारती यत्र संतति, यानी यहाँ से लेके यहाँ तक आपको पढ़ना है, इसका संदर्भ लिखना है और हिंदी में अनुवाद करना है। देखिए इस प्रश्न को कैसे आपको हल करना है, यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, ठीक है। देखिए इसका संदर्भ लिखेंगे, प्रस्तुत श्लोक संस्कृत खंड के वीर वीरण पूज्यते, यानी वीर वीरण पूज्यते नामक पाठ से अवतरित है, बस इतना आप संदर्भ लिख लेंगे। हिंदी में देखिए अनुवाद एक दो लाइन सिर्फ करना रहता है। जो समुद्र के उत्तर में और हिमालय के दक्षिण में स्थित है वह भारत नाम का देश है जहाँ की संतान भारती है। तो ये हो गया हिंदी में अनुवाद, ये दो, दो लाइन का, ठीक है। दो लाइन पूछा तो दो लाइन का हिंदी में अनुवाद हो गया। अथवा में दिया है, ये प्रश्न आ रहा है कीजिए, अथवा ये वाला प्रश्न आप कर सकते हैं, ठीक है। चलिए अब अगले नंबर के प्रश्न को देखते हैं। यहाँ पे अगला नंबर का प्रश्न देखिए क्या है कि स्वपठित खंड काव्य के आधार पर निम्नलिखित प्रश्नों में से किसी एक प्रश्न का उत्तर देना है, ठीक है। जितने भी गाजीपुर के छात्र हैं ध्यान दीजिएगा, गाजीपुर के जितने भी छात्र हर पेपर में आपको बता रहे, जितने भी हिंदी के पेपर आप सभी को करा रहे हैं, आप सभी को जरूर बता रहे हैं कि जब खंडकाव्य से संबंधित है जितने भी गाजीपुर के छात्र हैं वो आप हल करते हैं मुक्ति दूत। क्या करते हैं? मुक्ति दूत। इसके अलावा जितने भी प्रश्न रहते हैं आप छोड़ देते हैं, इसलिए कोई दूसरे जिले के जितने छात्र रहते हैं उनको हल करना रहता है। यहाँ पे देखिए क है आपको पहले ही दे दिया है मुक्तिदूत, खंड काव्य के कथा वस्तु संक्षेप में आपको लिखना है। यह मुक्तिदूत खंड काव्य के नायक और राष्ट्रपिता महात्मा गांधी के चरित्र की विशेषता करना है। अब क में से ये दो प्रश्न दिए, इन दोनों में से सिर्फ एक ही प्रश्न आपको करना है। इसके अलावा देखिए आपका ख है ग है और घ है, इसके आगे आने वाले जितने भी प्रश्न हैं आप सभी को क्या करना है, छोड़ देना है, ठीक है। तो चलिए आपको मुक्ति दूत के जो दूसरा नंबर का है कि राष्ट्रपति महात्मा गांधी जी के बारे में चित्र चित्र कैसे आपको लिखना है बताने वाले हैं, ठीक है। चलिए इसके आंसर को देख लेते हैं। देखिए महात्मा गांधी जी के चरित्र चित्र कैसे लिखना है, पहले यहाँ पे लिखना है उत्तर में। देखिए महात्मा गांधी जी का अवतरण भारत की ही नहीं बल्कि संपूर्ण विश्व की महान घटना है। अपने गरिमा में एवं अलौकिक चरित्र बल के बल से गांधी जी संपूर्ण विश्व को प्रभावित करके युग पुरुष कहलाए। मुक्तिदूत महात्मा गांधी के इसी पावन चरित्र के प्रति कविवर डॉक्टर राजेंद्र मिश्र की एक महत्वपूर्ण काव्यांजलि है। इस खंड काव्य के नायक गांधी जी हैं। प्रस्तुत खंड काव्य के आधार पर गांधी जी के चरित्र में निम्नलिखित विशेषता है। अब ये विशेषता जैसे दिव्य पुरुष हेडिंग डालिएगा, इसके बारे में एक दो पुरुष, एक दो लाइन लिख लीजिएगा। हरिजनों के उद्धारक थे, ये हेडिंग के तौर पर बना लीजिएगा। इसके अलावा देखिए आपको क्या करना है, इसके बाद हेडिंग बनाइए मातृ भक्त, एक दो लाइन लिख दीजिएगा इसके बारे में। महान देशभक्त हैं, इनके बारे में एक दो लाइन लिख दीजिएगा। ये सभी आप हेडिंग के तौर पर डाल लेंगे, ठीक है। इस प्रकार से आप चरित्र चित्र आपको बोर्ड के एग्जाम में लिखना रहता है, ठीक है। चलिए अगले प्रश्न को देखते हैं। देखिए यहाँ पे अंग्या है, ये आपको प्रश्न जय सुभाष चंद्र खंड काव्य है, ये प्रश्न आपको क्या करना है, छोड़ना है। जितने भी प्रश्न है सिर्फ एक मुक्ति दूत वाला ही करना है, इसके अलावा जितने भी प्रश्न आपको इसमें लिखे गए दिखाई देंगे सभी प्रश्न आपको क्या करना है, छोड़ना है। यानी यहाँ तक आप सभी प्रश्न छोड़ते हुए आगे बढ़ जाएंगे। अगला रहेगा आपका छब्बीसवां नंबर का, जिसमें आप सभी को क्या कहा है कि निम्नलिखित लेखकों में से किसी एक का जीवन परिचय देते हुए उनकी एक प्रमुख रचना का नाम लिखना है। यहाँ पे आपको तीन जीवन परिचय देगा, इसमें से एक ही जीवन परिचय का आपको जीवन परिचय लिखना रहेगा। जैसे यहाँ पे जयशंकर प्रसाद जी, भगवत शरण उपाध्याय हैं, आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी हैं। तो इस पर आपको देखिए कैसे जीवन परिचय लिखना है, चलिए आपको बताते हैं। देखिए यहाँ पे आप सभी को आचार्य रामचंद्र शुक्ल जीवन परिचय देखिए कैसे आपको लिखना है। देखिए यहाँ पे देखिए आचार्य रामचंद्र शुक्ल का जीवन परिचय, यहाँ पे पहले संक्षिप्त इनका परिचय लिख देंगे ना, तो बोर्ड एग्जाम में यदि संक्षिप्त परिचय लिखते हैं तो एग्जामिनर इन सबको न पढ़ के सिर्फ इसे देख लेगा और इसमें यदि सही सही लिखे हैं तो आपको तुरंत नंबर दे के आगे बढ़ जाएगा, ठीक है। देखिए संक्षिप्त परिचय में उनका नाम लिखना रहता है, जैसे उनका नाम आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी है। उनका जन्म कब हुआ था, अठारह सौ चौरासी ईस्वी में। जन्म स्थान बस्ती जिला अगोना गांव उत्तर प्रदेश में हुआ था। इनके पिता का नाम क्या था, चंद्रबली शुक्ल था। मृत्यु कब हुआ, उन्नीस सौ इकतालीस ईस्वी में। तो इस प्रकार से यदि आप लिख लेते हैं संक्षिप्त परिचय, तो संक्षिप्त परिचय को देखेगा एग्जामिनर, तुरंत टिक करेगा और आगे बढ़ जाएगा, ठीक है। इसके बाद देखिए इसी को अपने वाक्य में लिखना रहता है कि जीवन परिचय, जैसे आचार्य रामचंद्र शुक्ल का जन्म अठारह सौ चौरासी ईस्वी में बस्ती जिले के अगोना गांव में हुआ था। इनके पिता का नाम चंद्रबली शुक्ल था। इंटरमीडिएट में आते ही इनकी पढ़ाई छूट गई। ये सरकारी नौकरी करने लगे, लेकिन कुछ समय के बाद मिर्जापुर के मिशन स्कूल में चित्रकला के अध्यापक हो गए, ठीक है। इसके बाद देखिए बाद में स्वयं हिंदी, अंग्रेजी, संस्कृति, उर्दू, फारसी आदि का ज्ञान प्राप्त किए। काशी नगरी प्राचार प्रचारिणी सभा से जुड़कर शब्द सागर के सहायक संपादक का कार्यभार संभाला। ठीक है, इसके बाद देखिए इनके कुछ जो जीवन परिचय, जैसे शुक्ल जी क्या थे, निबंध कारक थे, आलोचक, कविता आदि के क्षेत्र में सर्वव्यापी स्थान उनका था। श्वास का दौरा पड़ने के कारण उन्नीस सौ इकतालीस ईस्वी में इनकी मृत्यु हो गई। फिर इसके बाद देखिए रचना के बारे में पूछा है तो इनकी रचनाएं प्रमुख है, जिसमें से आप एक दो रचना लिखना रहता है बोर्ड के एग्जाम में, जो याद रहे वही रचना लिखना है। जैसे देखिए रचनाएं में निबंध उनकी कौन कौन सी थी, तो चिंतामणि, विचार विचार विधि था, आलोचना, रश्मिमांसा, त्रिवेणी, सूरदास। जैसे देखिए चित्र चित्र चिंतामणि बहुत पूछता है और रश्मिमांसा आपको बोर्ड के एग्जाम में पूछता है कि किसने लिखा है, ये बहुविकल्पी के रूप में भी बहुत प्रश्न आता है। ठीक है, त्रिवेणी हुआ सूरदास, इसके संपादक उनका कौन सा था, तुलसी ग्रंथावली, जायसी ग्रंथावली, आनंद कादम्बनी आदि। ठीक है, और इतिहासकार युग प्रवृत्तियों के आधार पर लिखा गया है। आपका हिंदी साहित्य का इतिहास सर्वश्रेष्ठ इतिहासों इतिहासों में से है। ठीक है, इन्हें आलोचना के सम्राट कहा जाता है। तो इस प्रकार से लिखते हैं तो बोर्ड के एग्जाम में आपका एग्जामिनर एक नंबर भी नहीं काटता है। ठीक है, तो इस प्रकार से आपको जीवन परिचय लिखना रहता है। ठीक है, चलिए अब अगले प्रश्नों को देखते हैं। देखिए आपका अगला प्रश्न क्या है कि निम्नलिखित कवियों में से किसी एक का जीवन परिचय। अभी आप लेखक के बारे में लिखे हैं जीवन परिचय, अब कवि के बारे में लिखना है ना। देखिए यहाँ पे तीन कवि का नाम दिया है, जैसे तुलसीदास, बिहारी लाल, मैथिली शरण गुप्त। इन तीनों में से किसी एक का जीवन परिचय लिखना है। तो देखिए कैसे लिखेंगे आप, यहाँ पे क्या करेंगे, देखिए बहुत पूछता है बोर्ड के एग्जाम में, देख भी सकते हैं कितने बार आया है। यहाँ पे स्मरणीय तथ्य, जैसे उनका जन्म कहाँ पे हुआ था, मृत्यु कहाँ पे हुआ, उनके जन्म स्थान, माता पिता का नाम और गुरु कौन थे, पत्नी और उनकी प्रमुख रचना। इस तरह यदि संक्षिप्त परिचय लिख देते हैं सिर्फ ऊपर ना, तो आपको बोर्ड के एग्जामिनर में जो एग्जामिनर होता है वो देखेगा तुरंत नंबर दे के आगे बढ़ जाता है। ठीक है, तो आप इतना लिखने के बाद इनकी जो होता है जीवन परिचय अपने शब्दों में कैसे लिखेंगे, तो इस प्रकार से जैसे रहता है तुलसीदास का जन्म चित्र चित्रकूट जिले के राजापुर नामक गांव में सन 1532 ईस्वी में हुआ। इस प्रकार लेके यहाँ तक आप पूरा लिख लेंगे। और उनकी प्रमुख रचनाएं आप पहले से पता होगा, तो एक जैसे देखिए उनकी प्रमुख रचनाएं बहुत है, लेकिन उसमें से आपको पूरा नहीं लिखना रहता है, दो तीन चार जो उस समय आपको याद होगा वही आपको लिखना रहता है। ठीक है, दो तीन चार लिख देंगे रचना तो उस पर आप पूरा का पूरा नंबर एग्जामिनर दे के चला जाता है। ठीक है, इस प्रकार से आप जीवन परिचय लिख सकते हैं कवि या लेखक का। ठीक है, चलिए अगले नंबर के प्रश्न को देखते हैं। देखिए सत्ताईसवां नंबर का प्रश्न क्या है आपका कि अपनी पाठ्य पुस्तक में से कंठस्थ कोई एक श्लोक, आप एक श्लोक जरूर याद कर लीजिएगा, हर साल बोर्ड के एग्जाम पूछा है, पूछा जाता है ना। ये प्रश्न आप श्लोक चार लाइन का जरूर याद रख लीजिएगा, इसे आप मौखिक ही लिखना रहता है ना। देखिए अब अट्ठाईसवां नंबर का सवाल देखिए क्या है निम्नलिखित में से किन्हीं दो प्रश्नों का उत्तर संस्कृत में दीजिए। यहाँ पे आपको टोटल पांच प्रश्न देता है, पांच में से क्या करना रहता है, दो का आंसर आपको लिखना रहता है। देखिए जैसे अलछेंद्रा का आसीत, ठीक है, यहाँ पे इसका आंसर क्या होगा, तो अलछेंद्रा जो यवन यवन राज आसित, इसका आंसर क्या होगा, अलछेंद्रा यवन राज आसित हो जाएगा। दूसरा है कि चंद्रशेखर स्वनाम किम अकथयत, तो चंद्रशेखर स्वनाम आजाद इति अकथयत। मन चंद्रशेखर आजाद का क्या नाम था ना, यही बताना। तो चंद्रशेखर आजाद जो थे वह स्वनाम जो था आजाद इति अकथयत हो गया। सुखानयाम उत्तम किम असतात, देखिए सुखानाम उत्तम दृष्टि स्यात्। अगला भारतीय संस्कृति का संगम स्थली, तो भारतीय संस्कृति सर्वेषां मातावलंबिनाम संगम स्थली, इस प्रकार से इसका आंसर आपको लिखना रहता है। अगला देखिए कुत्र मरणम मंगलम भवति, वाराणस्याम मरणम मंगलम भवति। तो देखिए इसका आंसर भी देना रहता है, तो आपको संस्कृत में ही देना रहता है, तो पांच देता है उसमें से दो आपको करना रहता है, ठीक है। यहाँ पे आंसर पहले से लिखे थे, आप इसको देख के लिख के याद कर लीजिएगा। यही पेपर में हर साल बोर्ड के एग्जाम में इन्हीं में से रिपीट होता रहता है क्वेश्चन। अगला देखिए आपका क्या है उनतीस नंबर का, कि निम्नलिखित विषयों में से किसी एक विषय पर निबंध आपको लिखना है। देखिए पहला प्रश्न क्या है, जीवन में विज्ञान के महत्व के बारे में, विद्यार्थी और अनुशंसा के बारे में, वनों से आपको लाभ क्या है, देश प्रेम, आतंकवाद और कारण एवं निवारण। ये पांच दिया है यहाँ पे, पांच में से केवल एक पर ही जीवन परिचय आ, आ, जीवन परिचय करें, निबंध लिखना रहता है ना, एक पर ही क्या करना है, निबंध लिखना है। जैसे वनों से आपको क्या लाभ है, तो वनों वनों से आप हेडिंग बना बना के लिख सकते हैं कि वनों से देखिए यहाँ पे आप हेडिंग क्या बना सकते हैं, वनों से आपको ऑक्सीजन मिलता है, ऑक्सीजन ऑक्सीजन जो आपके लिए वनों से ऑक्सीजन ये हेडिंग बना के लिख सकते हैं। दूसरा आप हेडिंग बना सकते हैं कि फल मिलते हैं, ये हेडिंग हो गया। तीसरा हेडिंग बना सकते हैं कि इससे लकड़ी प्राप्त होता है, क्या प्राप्त होता है, लकड़ी प्राप्त होता है, इसका यूज हम कुर्सी बनाने में, ईंधन के रूप में बहुत करते हैं, ठीक है। इस प्रकार से आप हेडिंग बना बना के लिख सकते हैं। तो देखिए वनों के अलावा अब जिसमें इसमें से जिस पे जीवन परिचय आपको खूब जीवन परिचय करें, सॉरी दोस्तों, इस पे निबंध जिस पे आपको अच्छे से आ रहा है उस पे आप निबंध लिख सकते हैं, ठीक है। तो जितने भी प्रश्न बताए हैं यही सब प्रश्न आपके बोर्ड के एग्जाम में बार बार रिपीट होता रहता है। इस प्रश्न पत्र का संपूर्ण हल देख के उसको लिख के याद कर लीजिए, इन्हीं प्रश्नों में से आपके बोर्ड के एग्जाम में बहुत क्वेश्चन आते हैं, ठीक है। तो फ्रेंड्स आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों के पास अधिक से अधिक वीडियो को शेयर करें, ठीक है। और जितने भी पेपर हम आप सभी को हल करा रहे हैं, जितने भी छह सब्जेक्ट है उसका हल करा रहे हैं, उन सभी पेपरों को आप जरूर देखा कीजिए। उन्हीं में से बोर्ड दो दो हज़ार चौबीस में आपका बोर्ड का एग्जाम होने वाला है। जितने भी पेपर करा रहे हैं इन्हीं में से बहुत क्वेश्चन आपके रिपीट होते रहते हैं, ठीक है।